वेलकम. तो आपका स्वागत है इस यूट्यूब चैनल पे। तो जैसे कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं कि झारखंड बोर्ड की मेट्रिक परीक्षा, इंटर की परीक्षा रद्द। तो परीक्षा फाइनली रद्द हो चुका है, जो हम लोग का इंतज़ार था कि क्या होगा नहीं होगा, तो रद्द हो गया है, ठीक है। ये तो आप न्यूज़ पहले भी सुन चुके होंगे, लेकिन अब ये बात होता है, उठता है कि अब रद्द तो कर दिया गया है, प्रमोट तो कर दिया गया है, लेकिन अब जो हम लोगों को नंबर मिलेगा वो किस प्रकार से मिलेगा, ठीक है, नंबर कैसे दिया जाएगा। तो इसमें से हम बता दें आपको कि चार लाख चालीस हज़ार मेट्रिक में बच्चे शामिल थे और तीन लाख से अधिक इंटर में बच्चे बैठने वाले थे। ये सभी जो है प्रमोट कर दिया गया, सीएम का मुहर लग चुका है सबके ऊपर, ठीक है, सीएम का मुहर लग चुका है और आप सभी पास हो गए हैं। तो इसमें से आपको ये है पता कि हम लोग देखेंगे कि आप लोगों का जो नंबर मार्क होगा, नंबर आप लोगों को किस प्रकार से मिलेगा। तो देखिए यहाँ पे दिया हुआ है, पेपर में दिया हुआ है कि देखिए यहाँ पे नौवीं और ग्यारहवीं, नौवीं और ग्यारहवीं जो है, नौवीं ग्यारहवीं का रिजल्ट बन सकता है आधार, ठीक है, नौवीं ग्यारहवीं का रिजल्ट बन सकता है आधार। मैट्रिक और इंटर की परीक्षा रद्द होने के बाद अब इसके रिजल्ट जारी करने के लिए शिक्षा विभाग और झारखंड एकेडमिक काउंसिल मंथन कर रहे हैं। तो ये दोनों मंथन कर रहे हैं, शिक्षा विभाग और झारखंड एकेडमिक काउंसिल जैक जो है, ये दोनों बैठ के मंथन कर रहे हैं। कोरोना संक्रमण की वजह से पिछले सा, सवा साल से स्कूल और कॉलेज में पढ़ाई नहीं के बराबर हुई है। और जैसे में कि कोरोना के कारण अभी तो स्कूल बंद ही है, 2020 से जो स्कूल बंद है वो बंद ही दिख रहा है अभी तक हम लोगों को, तो पढ़ाई कुछ नहीं हुआ है। तो क्या होगा कि यहाँ पे बंद के कारण इसमें रिजल्ट ऐसे में पिछले साल की नौवीं के रिजल्ट के आधार पर मैट्रिक का रिजल्ट और ग्यारहवीं के आधार पर इंटर का रिजल्ट जारी किया जा सकता है। तो इसमें कह रहा है कि देखिए मैट्रिक का जो है नाइन क्लास का जो आपका रिजल्ट था वो टेंथ का रिजल्ट के अनुसार आपको बना दिया जाएगा। अगर आप जिस तरह से हैं कि नाइन्थ में जितना नंबर लाए थे उसी प्रकार से आपका टेंथ का रिजल्ट बनेगा, और आप जिस प्रकार से इलेवेंथ में रिजल्ट लाए थे उसी प्रकार से आपका ट्वेल्थ का रिजल्ट बनने वाला है, ठीक है। जैसे कि आप देख रहे हैं कि यहाँ पे कह रहा है कि ग्यारहवीं के आधार पर अगर रिजल्ट इंटरमीडिएट की जारी किया जाता है, ठीक है, और नौवीं क्लास के आधार पे दसवां क्लास का रिजल्ट अगर जारी किया जा रहा है, तो क्या था कि नौवीं क्लास में संतानवे प्रतिशत बच्चे पास हो चुके थे। नौवां क्लास में संतानवे प्रतिशत बच्चा पास हुआ था, और उसी तरह से कंपार्टमेंट दे दाकर इसमें नब्बे प्रतिशत जो तीन परसेंट बच्चा था उसमें से नब्बे प्रतिशत बच्चे पास हो गए थे कंपार्ट देकर, ठीक है। उसी तरह से इंटरमीडिएट का भी होने वाला है, ठीक है।
तो आप लोगों को पता हो चुका है कि आप लोगों का मार्क्स किस तरह से बन सकता है। ये नहीं हम कहा जा रहा है कि बनेगा, बन सकता है, ये भी अनुमान लगाया गया है। तो आप लोग देखिए कि क्या होता है आगे, बताया जाएगा आप लोगों को। तो वीडियो को हम लोग यहीं पे समाप्त करते हैं, क्योंकि जो हमको इन्फॉर्मेशन देना था वो आप लोगों को हम दे चुके हैं। तो फिर ज़्यादा लंबा खींचना कोई अच्छा बात नहीं है। तो चलिए हम लोग वीडियो को ड्रॉप करते हैं। उससे पहले अगर चैनल पे आप नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को दबा दीजिए, ताकि आज जिस प्रकार से जिस प्रकार से इसका रिजल्ट बनेगा वो आ, उस पद्धति को आप लोगों के बीच में हम पहुंचा सके। फिर मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, तब तक आपसे अलविदा लेते हैं। जय हिंद।